UP B.ED और D.EL.ED को लेकर के कंफ्यूजन सदैव आपके मन में बना रहता है। जो अभी जो नए बच्चे हैं, जो अभी 10 फरवरी से आपने सुना था कि भाई बीएड एंट्रेंस एग्जाम के लिए फॉर्म भरे जा रहे हैं, तो ऐसे में कुछ बच्चों की क्वेरीज है कि सर ये बताइए हमको बीएड करना चाहिए या हमको D.EL.ED करना चाहिए, हमें फायदा कहाँ पर है। तो देखो दो मिनट की एक वीडियो होगी ये आपके लिए, तो आपको इसको ध्यान से देखना होगा, सारी चीजें आपको समझ में आ जाएंगी। सबसे पहली बात तो एक एक करके समझते हैं कि जब भी अगर आप सोच रहे हैं, देखो UP B.ED के बारे में अगर आप सोच रहे हैं तो अभी जो नया कोर्ट का जो फैसला है उसके तहत बीएड को क्या कर दिया है, बीएड को पहली बात तो प्राइमरी से बाहर कर दिया गया है। बीएड को क्या कर दिया है, प्राइमरी से बाहर कर दिया गया, पहली बात तो ये है। यानी अब आप UP B.ED करने के बाद आप जूनियर के एग्जाम दे सकते हो। क्या दे सकते हो? नंबर एक पहली बात क्या है, जूनियर के एग्जाम। जूनियर के एग्जाम में भी छठवीं से आठवीं तक के एग्जाम भी दे सकते हो, नौवीं से दसवीं तक के एग्जाम भी दे सकते हो और ग्यारह से बारह तक के एग्जाम दे सकते हो। सवाल नंबर वन। D.EL.ED करने के बाद क्या है ध्यान रखना, क्योंकि यह क्या है ध्यान रखना, यह प्राइमरी के लिए होता है, प्राइमरी शिक्षक के लिए होता है, ध्यान रखना प्राइमरी शिक्षक के लिए। और जब प्राइमरी शिक्षक के लिए होता है तो प्राइमरी शिक्षक में भी एक बात आपको समझनी पड़ेगी कि एक तो होता है एक से पांच तक, अब एक होता है छह से आठ तक। लेकिन याद रखना एक बात समझना दोस्तों कि जो उत्तर प्रदेश में अगर मैं बात करूं, उत्तर प्रदेश में प्राइमरी के लिए कोर्स होता था जिसको हम कहते थे बीटीसी कोर्स। क्या होता है भैया? BTC course. BTC का ही नाम बदल के कर दिया गया D.EL.ED. क्या कर दिया गया? D.EL.ED. जो लोग बीटीसी और D.EL.ED में कंफ्यूज होते हैं, बीटीसी को ही हम D.EL.ED कह सकते हैं। अंतर क्या है? बीटीसी क्या है, एक से पांच तक शिक्षक बन सकता था। क्या? एक से पांच तक शिक्षक बनता था। लेकिन जो D.EL.ED वाला है वो अब सीधा एक से आठ तक में फॉर्म भर सकता है, एक से आठ तक फॉर्म भर सकता है, याद रखना। तो ये बात आपको समझ में आ गई। यानी मैंने यहां पर कुछ डेटा इसके लिए निकाल के रखा है। यानी जैसे अगर हम बात करेंगे यहाँ पे D.EL.ED के बारे में अगर बात करेंगे तो पहले क्या था, जिसको बीटीसी कहते थे, वो केवल एक से पांच तक पढ़ा पाता था। लेकिन अब बीटीसी का नाम बदल के 2015 के बाद वाले कोर्स से, सोलह के बाद वाले कोर्स से D.EL.ED कर दिया गया। तो D.EL.ED क्या प्राइमरी शिक्षक तो है, लेकिन कौन सा, वो एक से आठ तक भी भर सकता है, एक से पांच वाले में भी फॉर्म भर सकता है और वो छठवीं से आठवें वर्ग वाले में भी फॉर्म भर सकता है। इस बात को ध्यान रखना। मतलब अपने राज्य में प्राइमरी शिक्षक के लिए भर्ती देख सकता था बीटीसी वाला। बीटीसी वाला केवल अपने राज्य में भर सकता था, केंद्र सरकार में भर्ती नहीं दे सकता था। यह भी बात को समझना। ये जो बीटीसी वाला ये क्या होता था, ये केवल अपने राज्य में, अपने राज्य में भर्ती देख सकता था, जिस भी राज्य से आपने बीटीसी किया है। लेकिन अब D.EL.ED वाले क्या भैया, ये जो D.EL.ED वाले हैं ये राज्य प्लस केंद्र, राज्य प्लस केंद्र दोनों में भर्ती देख सकते हैं। राज्य प्लस केंद्र, अब ये दोनों में भर्ती देख सकते हैं। D.EL.ED diploma in elementary education, diploma in elementary education उसको कहते हैं। एक से आठ तक इसमें पढ़ाया जा सकता है। पहले तो ये बात आप समझिए। इसी के समकक्ष जैसे कुछ होते हैं, आपने देखा होगा, जैसे जो बीटीसी होती थी उसी के समकक्ष आपने सुना होगा एनटीटी, जो Nursery teaching, nursery training teacher कुछ ऐसा होता है, एनटीटी होता है। जैसे एक होता है जेबीटी होता है, जो हरियाणा साइड में होता है जेबीटी। तो जेबीटी, बीटीसी, एनटीटी ये सब क्या है, प्राइमरी के कोर्स थे। लेकिन डीएलएड वाले क्या है, वो एक से आठवीं तक है, ध्यान रखना। अच्छा, अब लेकिन अंतर क्या है समझने की कोशिश करना। अब यहां पे अंतर क्या है, एक से आठ तक यहां पे याद रखना डीएलएड वाला मान्य है और UP B.ED में ये। लेकिन जैसे एक और बात है, प्राइमरी में क्या ध्यान रखना, प्राइमरी में भर्ती क्या है भैया, ज्यादा है, भर्ती ज्यादा निकलती है, बेशक अभी नहीं निकल रही उत्तर प्रदेश में या कहीं पर भी, लेकिन प्राइमरी में क्या है, भर्ती ज्यादा है, ध्यान रखना। दूसरी बात, दूसरी बात यहां देखें, जूनियर में देखें तो भर्ती कम है, लेकिन अभी मत समझना भर्ती कम है थोड़ी सी, लेकिन याद रखना यहां पे क्या है, वेतन ज्यादा है, वेतन ज्यादा है। यहां पर क्या ध्यान रखना, वेतन बहुत कम है, वेतन कम है। तीसरी बात यहां पे क्या है, छोटे बच्चों को पढ़ाना होगा, छोटे छोटे बच्चों को पढ़ाना है, छोटे छोटे बच्चों को पढ़ाना है, ध्यान रखना। यहां पे क्या है, थोड़े से बड़े बच्चों को पढ़ाना है, सिक्स टू एट तक के बच्चों को पढ़ा सकते हैं। या मैं ये बात कहूं, यहां पे क्या एक चीज है, यहां पे सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक के आप सीधे बच्चों को पढ़ा सकते हो, छठवीं से बारहवीं तक के बच्चों को आप पढ़ा सकते हो। जैसे जैसे समझना, अब अब मैं आपको बताऊं कि भाई फिर आप बीएड करें या डीएलएड करें। अब आप सोच रहे हैं कि जब एक से आठ तक फॉर्म भर सकते हैं तो फिर हम डीएलएड करेंगे, लेकिन ध्यान रखना ये जो बंटवारा है कि एक से पांच तक, छठवीं से आठ तक, नौवीं से दसवीं तक, ग्यारहवीं से बारहवीं तक, ये जैसे बिहार राज्य में होता है केवल। अगर मैं बात करूं आपसे, मैं डी डबल एस बी की बात करूं, मैं डी डबल एस बी, तो डी डबल एस बी जब जूनियर की भर्ती निकालता है, टीजीटी की भर्ती निकालता है, तो वहां टीजीटी का मतलब होता है छठवीं से लेकर दसवीं तक, सिक्स टू लेकर के टेंथ तक। तो अब ऐसे में छठवीं से लेकर दसवीं तक की बात आ गई तो इसका मतलब डीएलएड वाले फॉर्म नहीं भर पाएंगे। छठवीं से दस तक की बात आ गई तो वहां पे कौन फॉर्म भर पाएंगे, तो वहां पे बीएड वाले फॉर्म भर पाएंगे। ऐसे ही कई राज्य हैं जो टीजीटी का मतलब, या जिसको हम जूनियर की भर्ती कहते हैं या जिसको माध्यमिक की भर्ती कहते हैं, माध्यमिक, तो वहां पर वो क्या लेते हैं, वो छठवीं से दसवीं तक की भर्ती लेते हैं। यानी वहां पे क्या प्राइमरी है एक से पांच तक, जूनियर है या माध्यमिक है छठवीं से लेकर दसवीं तक, और उच्च माध्यमिक है ग्यारह से बारह तक। तो ऐसे में डीएलएड वाले यहाँ पे फॉर्म नहीं भर सकते। दूसरी बात, अब यहाँ पे क्या भैया, यहाँ पे क्या है, बीएड वाले में क्या है, वेतन भी ज्यादा है, थोड़ी सी पोस्ट आपकी बेहतर है, पोस्ट आपकी बढ़िया है, एक वैल्यू भी होती है कि यार इंटर कॉलेज में टीचर है, मान लेते हैं एलटी ग्रेड की वैकेंसी निकली तो एलटी ग्रेड में वैकेंसी देख सकता है, टीजीटी शिक्षक है, पीजीटी शिक्षक है, हायर में आप जाना चाह रहे हैं, आप बीईओ का एग्जाम आप दे सकते हैं, आप जीआईसी का एग्जाम दे सकते हैं, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज में कोई भी एग्जाम दे सकते हैं। जितनी भी भर्ती है, डी ट्रिपल एस बी है, या अगर मैं बात करूं ई एम आर एस है, अगर मैं बात करूं नवोदय विद्यालय, केंद्रीय विद्यालय, या फिर मैं बात करूं ए डब्ल्यू एस है, है ना, एटॉमिक एनर्जी वाली जो है, इनके अलावा जितनी भी यहाँ पे भर्तियां हैं, तो हायर में अगर आप एग्जाम में जाना चाहते हो तो आप क्या कर सकते हो, या आप बीएड का एग्जाम आप बीएड कर सकते हो। यदि आपको लग रहा है केवल मुझे प्राइमरी में भर्ती देखनी है या स्पेशली जो राज्य जहां छठवीं से आठवीं तक की भर्ती निकल रही है, जैसे बिहार शिक्षक भर्ती है, तो बिहार शिक्षक भर्ती में जो T R E three point की जो वैकेंसी निकली, उन्होंने उसमें क्या कहा, उन्होंने एक, एक से पांच तक, एक छठवीं से आठ तक अलग मांगा, तो वहां पे तो D.EL.ED वाले फॉर्म भर सकते, लेकिन केंद्र में जब आ जाएंगे डी डबल एस बी में, के बी एस में, तो वहां टीजीटी का मतलब छठवीं से लेकर दसवीं तक की है, तो वहां D.EL.ED वाले और जो है फॉर्म नहीं भर पाएंगे, इस बात को याद रखना। यानी कि समझने की कोशिश करना, पहले तो पहले क्या होता था कि यहां पे बीटीसी एक से पांच तक, तो बेशक ये एक से आठ तक तो है D.EL.ED, लेकिन बीएड क्या है छठवीं से लेके बारहवीं तक। लेकिन ये भी बात है, बीएड यदि किया तो प्राइमरी में फॉर्म नहीं भर पाओगे, D.EL.ED यदि किया तो आप उच्च माध्यमिक मतलब नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं विशेषताओं से बात करेंगे, नौवीं बात करेंगे, दसवीं बात करेंगे, ग्यारहवीं बात करेंगे, बारहवीं बात करेंगे, यहां पर आप फॉर्म क्या हो जाएगा, नहीं भर पाओगे। तो अब ऐसे में आपको सोचना पड़ेगा, खुद से चीजों को आपको देखना पड़ेगा कि भाई आपको क्या करना है, आपको D.EL.ED करना है, आपको बीएड करना है। देखो मैं तो एक बात कहूंगा, अगर आपको लग रहा है कि नहीं Anupam Sir मुझे तो प्राइमरी में बस फॉर्म भरना है और प्राइमरी की चीजों को करना है, तो भाई आप D.EL.ED कर लीजिए। आपको लग रहा है कि नहीं मुझे हायर के एग्जाम में आगे जाना है और मुझे जो इंटर कॉलेज में प्रवक्ता लेवल तक पढ़ना है, तो आप वहां पर भी चीजों को जा सकते हैं। चीजें आपको समझनी है, यहां पर आपको ज्यादा पढ़ना पड़ेगा आपको, और जो है कम से कम यहाँ पे, यहाँ पे तो आपको क्या भैया ग्रेजुएशन चाहिए बस, है ना, ग्रेजुएशन से आपका काम चल जाएगा भाई, ग्रेजुएशन और D.EL.ED तो डायरेक्ट ट्वेल्थ के बाद भी हो जाते हो, है ना, तो यहाँ पर आप ट्वेल्थ के बाद सीधा अपना D.EL.ED कर लीजिए, आपका काम हो जाएगा। लेकिन क्या है फिर बाद में ग्रेजुएशन, है ना, ऐसे ही ना लगभग। तो लेकिन यहाँ पे क्या भैया, यहाँ पर आपको थोड़ा जाना पड़ेगा, ग्रेजुएशन करना पड़ेगा, पोस्ट ग्रेजुएशन है आपका, बीएड है, तो चीजें थोड़ी सी आगे बढ़नी पड़ेंगी। एक और चीज है, बीएड करने के बाद आप जैसे बिहार में क्या है कि बिहार में नौवीं से दसवीं वर्ग में अलग वैकेंसी निकलती है, तो वहां पर बिहार एस्टेट कराते हैं वो लोग, तो वहां भी कौन भर सकता है, केवल बीएड वाला भर सकता है, वहां D.EL.ED वाले नहीं भर सकते। कुल मिलाकर के हायर के एग्जाम को देना चाह रहे हो आप नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं में इंटर कॉलेज में, है ना, माध्यमिक में उच्च माध्यमिक में टीचर बनना चाह रहे हो, तो आप बीएड कर लीजिए। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हमको तो प्राइमरी में शिक्षक बनना है, एक से पांच तक शिक्षक बनना है, एक, एक से आठ तक की वाली भर्ती में बनना है, तो आप यहाँ पर जो है D.EL.ED कर सकते हो। दोनों आपके पास में एग्जाम का क्राइटेरिया मैंने आपको बता दिया। प्राइमरी में जैसे अगर मैं बात करूं भाई, मान लीजिए केंद्रीय विद्यालय में भी है, केवीएस में भी है, प्राइमरी पीआरटी की जो वैकेंसी निकलेगी तो आप इसमें भी दे सकते हैं। जहां भी चाहे डी डबल एस बी है तो D double S B PRT की वैकेंसी आप इसको भर सकते हैं। आप ईएमआरएस में पीआरटी की वैकेंसी, खैर वो तो होती नहीं ईएमआरएस में तो पीआरटी है ना, तो पीआरटी की वैकेंसी जहां जहां निकलेगी वहां पर आप भर सकते हो। बहुत से ऐसे जैसे मैंने ईएमआरएस का जिक्र किया, यहाँ पे पीआरटी की वैकेंसी नहीं होती है, यहाँ पे सीधा छठवीं से लेकर के दसवीं तक यहाँ पे दो ही भर्ती है। यहाँ पे कौन सी टीजीटी की भर्ती है और पीजीटी है, लेकिन यहाँ पे टीजीटी भी कौन सा है, छठवीं से लेकर दसवीं तक का, और जहां छठवीं से लेकर दसवीं तक का आएगा तो वहां पे UP B.ED को यानी बीएड को प्राथमिकता दी जाएगी और पीजीटी तो है ही है भैया।
यहाँ पे एक से आठ तक का भी मतलब ये इसको आप प्राइमरी समझ के देखिए, क्योंकि कुछ ही राज्य हैं जो छठवीं से लेकर के सिक्स से लेकर के एट तक अलग से भर्ती निकालते हैं, बाकी तो सबने यही सोच लिया भैया एक से पांच तक प्राइमरी भैया, छह से लेकर के दस तक टीजीटी और ग्यारह से लेकर के बारह तक। तो छह से लेकर के बारह तक फिर आपको क्या है, वह बीएड ही आपकी हेल्प करेगा। तो चयन आपको करना है कि आपको करना क्या, वैकेंसी तो हर जगह निकलती रहती है, पोस्ट यहाँ पे भर्ती, यहाँ भर्ती ज्यादा है, यहाँ भर्ती कम है, लेकिन बढ़िया है, मजेदार भर्ती। और अक्सर करके ट्रेंड देखा जा रहा है प्राइमरी में क्या हो जाता है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई गोलमाल बना ही रहेगा, तमाम चीजें, शिक्षा मित्र वगैरह और ये तमाम चीजें, नियोजित वगैरह, मतलब तमाम केस बने रहते हैं। भर्ती कम होगी, सबसे ज्यादा सेंट्रल निकालेगा, केंद्र की भर्ती निकलेगी, वेतन बढ़िया, छठवीं से लेकर बारहवीं तक को बच्चों को पढ़ाना, पोस्ट भी बढ़िया, वैल्यू बढ़िया, पैसा बढ़िया मिलेगा। और यहाँ पे जो प्राइमरी के स्कूल होते हैं, एक मेरा भी अनुभव है, क्या है कि बिल्कुल बहुत छोटे बच्चों को पढ़ाना है तो गवर्नमेंट भी बहुत कम ध्यान देती है, आउटसाइड स्कूल ज्यादा मिलेंगे आपको। आउटसाइड बिहार में देख लीजिए, मेरे बीएसबी में प्राइमरी में तमाम मेरे दोस्त लगे हैं, स्टूडेंट लगे हैं तमाम, बोले भाई साहब बिल्कुल बियावान बीरान जो बोलते हैं वहां पे स्कूल है, कोई मतलब नहीं है। बीएड बीएड के स्कूल जो है, जो भाई ज्यादातर इंटर कॉलेज हैं, जीआईसी हैं, एलटी ग्रेड वाले हैं, उनमें जो जाएंगे तो ठीक है, शहर की एक अच्छी लोकेशन होंगे, बढ़िया बिल्डिंग होगी, आवासीय भी होते हैं कुछ इसमें से। प्राइमरी में कोई भी क्या आपको आवासीय नहीं मिलेगा, एक मेजर फैक्टर ये भी है, यहाँ पे कोई विद्यालय आपको आवासीय विद्यालय नहीं है। लेकिन जैसे ई एम आर एस वगैरह, यहाँ पर जब आओगे तो यहाँ आवासीय विद्यालय भी है, यहाँ पे हाउस रेंट वगैरह मतलब पैसा वैसा खूब ठीक ठाक मिल जाता है। तो चयन अब आपको करना होगा कि आपको करना क्या है। Thank you very much, जय हिंद। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों को शेयर जरूर करना।